राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम अगर भगवान का नाम लेके एक अक्षय पात्र अपने लिए बनाते हैं तो वो पात्र हमारी सभी इच्छाओं को पूरा कर सकता है और हमारे घर में कभी भी वो पात्र धन की कमी नहीं हो, होने देगा, ना ही घर में खुशियाँ कम होंगी। हमें क्या करना है कि एक पीतल का छोटा सा लोटा लेना है और उसमें कपूर का तेल उसके अंदर चारों तरफ लगाना है। उसके बाद उसमें पांच दालचीनी के टुकड़े डालने हैं और फिर उसके ऊपर पांच हल्दी की गांठें डालनी है। ये तैयार करने करते हुए हमें कुबेर भगवान, माँ लक्ष्मी और गणेश जी का ध्यान करना है। अगर हम इनका ध्यान करते हुए ये पात्र तैयार करते हैं ते, तो ये पात्र अवश्य ही हमारी सारी इच्छाएं पूरी करता है। और हल्दी की गांठ डालने के बाद उसके ऊपर पांच कड़ी पत्ते जो बे लीफ होते हैं वो डालने हैं, लेकिन ये कहीं से भी टूटे फूटे नहीं होने चाहिए और इनकी डंडियाँ भी होनी चाहिए। और ये डालने के बाद फिर इसके ऊपर गुलाब की फूल की पत्तियाँ डालनी है। वो इतनी डालनी है कि उसके नीचे ये सारी चीज़ें ही छिप जाएं। उसके बाद उसके ऊपर कोई भी हमें एक नोट रख देना है, लेकिन नोट भी तुड़ा मुड़ा नहीं होना चाहिए, वो भी अच्छा नया कोई भी नोट होना चाहिए, जैसे कि बीस रुपये भी हो सकते हैं, सौ रुपये का भी हो सकता है, दस रुपये का भी हो सकता है। जो भी आपके पास नोट हो वो नया हो और एकदम से करारा नोट हो, वो उसके ऊपर रखना है। फिर उसे जहां आप अपना धन रखते हैं इस पात्र को वहां रख देना है, लेकिन वहां भी इसका स्थान देने के लिए पहले नीचे एक लाल कपड़ा अलग से इसके लिए बिछाना है और ऊपर फिर से भगवान कुबेर, माँ लक्ष्मी और गणेश जी का ध्यान करते हुए इसे उस कपड़े पे रख देना है। और आप देखेंगे कि ये पात्र फिर आपके धन रखने वाले स्थान में कभी भी धन की कमी नहीं होने देगा और आप अपने जीवन में तरक्की करते चले जाएंगे। जय माता दी।